Reliance Industries Limited आजकल हर रोज खबरों में है, आप देख ही रहे होंगे, चाहे वह green energy के बारे में हो या फिर एक से बढ़कर एक जोरदार एक्विजिशंस के बारे में। अभी एक आध वीक पहले ही खबर पड़ी थी कि रिलायंस ने एक बहुत बड़े robot maker company Addverb Technologies में बहुत ही बड़ा निवेश किया है। तो इस हिसाब से देखें तब लग रहा है कि Reliance Industries Ltd अपने आप को भविष्य के लिए बहुत ही बेहतर ढंग से तैयार कर रही है। तो आज के इस वीडियो में हम Reliance Industries Ltd के स्टॉक का एनालिसिस करेंगे और जानेंगे कि इस स्टॉक में मेरा व्यू क्या है। आगे बढ़ने से पहले एक डिस्क्लेमर देना चाहूंगा कि ये स्टॉक मेरे पोर्टफोलियो में है और ये वीडियो केवल आपकी जानकारी के उद्देश्य से ही बनाई गई है। इसे निवेश की राय न माने और अपना रिसर्च जरूर करें या फिर अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की राय ले लें। मुकेश अंबानी के स्वामित्व वाली Reliance Industries के बारे में कौन नहीं जानता होगा। वैसे भी जियो आने के बाद तो इसे सभी लोग वाकिफ हो ही गए हैं। रिलायंस ने अपनी जगह फॉर्च्यून 500 कंपनीज में बनाई है और ये भारत की सबसे बड़ी प्राइवेट सेक्टर कंपनी है। जी हाँ, अब अगर इनके बिजनेस की बात कर लें तो पूछे ही मत, इनके ढेर सारे बिजनेस वर्टिकल्स हैं और हर दिन ये नए-नए बिजनेस को एक्वायर करते ही जा रहे हैं। अब आप इस ग्राफिक में देखें तो पाएंगे कि इनके मुख्य बिजनेस हैं ऑयल एक्सप्लोरेशन यानी अपस्ट्रीम, जहां पर तेल का खनन होता है यानी तेल निकाला जाता है, डाउनस्ट्रीम यानी रिफाइनरी और उनके प्रोडक्ट्स जैसे पेट्रोल, डीजल, गैस इत्यादि की मार्केटिंग। फिर इनके पास है मीडिया यानी टीवी 18 चैनल और आप जो मनी कंट्रोल ऐप यूज करते हैं उसमें भी RIL की हिस्सेदारी है। फिर जियो और इससे जुड़े डिजिटल सर्विसेज जैसे ब्रॉडबैंड और आईपीटीवी इत्यादि के बारे में तो आपको पता ही होगा। इनका काफी बड़ा पेट्रोकेमिकल बिजनेस भी है जहां ये प्लास्टिक्स, पॉलीमर्स और रिलेटेड केमिकल्स बनाते हैं। ये काफी फायदेमंद बिजनेस है। इसके अलावा इनका रिटेल पे भी काफी बड़ा निवेश है। आपको जियो मार्ट के बारे में पता ही होगा जो काफी बड़ा रिटेल चेन बनने की राह पर है, अभी खत्म नहीं हुआ है। इसके अलावा भी आप रोज अखबारों में पढ़ ही रहे होंगे कि इनके भविष्य में आने वाले green energy बिजनेस के बारे में, जिसमें एसीसी बैटरी यानी एडवांस केमिकल सेल बैटरीज और सोलर एनर्जी और ग्रीन हाइड्रोजन प्रमुख हैं। अभी हाल ही में इन्होंने हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में भी बड़ा निवेश किया है, जिसके लिए इन्होंने न्यूयॉर्क में एक बड़ा लग्जरी होटल भी खरीदा है। ये देखिए, इससे रिलेटेड आप एक न्यूज भी देख सकते हैं। आने वाले समय में आप सुन सकते हैं कि RIL ने किसी और नए बिजनेस वर्टिकल में हाथ आजमाया है, तो इसमें आपको आश्चर्य नहीं होना चाहिए। अब बात करेंगे Reliance Industries के रेवेन्यू ब्रेकअप के बारे में, मतलब कौन सा बिजनेस इनकी कमाई का मुख्य स्रोत है। तो आप इस टेबल को देख सकते हैं, सबसे अधिक कमाई इनकी रिफाइनरी और मार्केटिंग बिजनेस से होती है, मतलब करीब 50%। और इसके अलावा रिटेल 21%, डिजिटल 9%, पेट्रोकेमिकल 19% और ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन और मीडिया से आधा आधा परसेंट कुल रेवेन्यू का आता है। तो यहाँ देखा जाए रिफाइनरी और ऑयल मार्केटिंग बिजनेस तो हाल फिलहाल के लिए ठीक है, पर green energy पुश के कारण इनमें गिरावट हो सकती है। अब जैसे अभी का देखिए, कुछ समय से इनके स्टॉक में गिरावट चालू है, मतलब दो तीन दिन से। इवन इफ आप देखेंगे कि इनका रिजल्ट भी काफी अच्छा आया है फिर भी, और ऐसा इसलिए है क्योंकि इनके द्वारा एक कंपनी खरीदी गई थी स्टर्लिंग और विल्सन सोलर। और आप जानते हैं, क्योंकि आपने ये न्यूज़ भी पढ़ी होगी या सुनी होगी कि रिलायंस ने कुछ दिनों पहले स्टर्लिंग और विल्सन सोलर का हिस्सेदारी बाई किया है। तो कंपनी ने अपने रिलायंस वेंचर्स लिमिटेड द्वारा शापूरजी पलोनजी कंपनी, जो स्टर्लिंग विल्सन की पेरेंट कंपनी है, उसे 750 करोड़ रुपए का लोन दे दिया। तो ये जो था इसका डिस्क्लोजर उन्होंने नहीं किया और बाद में पता चला तो इसलिए स्टॉक गिरने लगा। हालांकि इसके बारे में बाद में कंपनी ने सफाई भी दी है, तो आगे देखते हैं क्या होता है। तो जैसा मैंने बताया कि इनकी कमाई का कुल 50% हिस्सा जो है रिफाइनरीज और मार्केटिंग से ही आता है, इसलिए रिलायंस ने अपना ध्यान भविष्य यानी green energy पर लगाया है और इसका फायदा इन्हें भविष्य में जरूर मिलेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। आप देखते जाएं। अब चलिए RIL की फाइनेंशियल हाइलाइट्स को देखते हैं। ये आप देख सकते हैं रेवेन्यू जो ईयरली और क्वार्टरली दिखाया गया है। यहाँ आपको नंबर्स पढ़ने की जरूरत नहीं है और आप केवल ग्राफ में सीधे-सीधे देख सकते हैं कि ये स्लोली स्लोली मगर बढ़ रहा है। बीच में कोरोना का डाउनफॉल दिखता है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर, पर ओवरऑल रेवेन्यूज जो है वो पॉजिटिव ही हैं। इवन आप देखेंगे जो अभी का रिजल्ट आया है क्वार्टर थ्री का, उन्होंने इसमें काफी अच्छे रेवेन्यू पोस्ट किए हैं और उनके एस्टिमेट्स ने एनालिस्ट के एस्टिमेट को बीट भी किया है। अब बात करेंगे सीएजीआर रिटर्न्स की, तो आइए जानते हैं कि रिलायंस ने पिछले 10 सालों में क्या कुछ कमाकर अपने निवेशकों को दिया है। दोस्तों, अगर आप भी अपने निवेश पर सीएजीआर कैलकुलेट करना चाहते हैं तो हमारी कंपाउंडिंग और सीएजीआर वाली वीडियो जरूर देखें, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये टेबल देखकर लगता है कि RIL एक कंसिस्टेंट कंपाउंडर है पिछले एक दशक से, मतलब पिछले 10 सालों से। तो दोस्तों आप देखेंगे 10 सालों में लगभग 20.5, 7 सालों में लगभग 28.6%, 5 सालों में लगभग 37% के रिटर्न, 3 सालों में 29% और पिछले एक सालों में लगभग 22.5% के रिटर्न्स इस कंपनी ने निवेशकों को कमाकर दिए हैं। हालांकि पिछला एक साल अगर देखा जाए तो इस स्टॉक में कोई अधिक मूवमेंट नहीं हुआ है, तो आप देखेंगे लगभग बाईस साढ़े बाईस परसेंट का ही रिटर्न है अगर आज की कंडीशन में देखें तो। पर आपको यह भी जानना पड़ेगा कि इसका मार्केट कैप देखें जो कि कितना बड़ा है, मतलब सबसे मोस्ट वैल्यूएबल कंपनीज है एनएसई और बीएसई में, यानी टॉप, इसका मार्केट वैल्यूएशन जो है बिल्कुल टॉप पर है। तो आप देखेंगे कि जो इस प्रकार की कंपनी है जैसे टीसीएस हो गई, एचयूएल हो गई, मतलब जिनका मार्केट कैप बहुत ज्यादा है, वो एक साल में कुछ ऐसा नहीं करती हैं कि दुगना या तिगुना या चौगुना रिटर्न्स देते हैं, नहीं, पर ये काफी सेफ हैं और लगभग कंसिस्टेंट जैसा रिटर्न्स देती है। तो ये बात आपको रिलायंस के केस में भी ध्यान रखनी है। नेट प्रॉफिट की बात करें तब ईयरली बेसिस पर ये थोड़ा बढ़ा है, पर क्यू ऑन क्यू बेसिस पर ये लगभग कांस्टेंट है या कहीं-कहीं आप कम देख सकते हैं। मतलब अगर RIL के स्टॉक को आगे भी बढ़ना है तब उन्हें अच्छी से अच्छी प्रॉफिट ग्रोथ दिखानी होगी आने वाले समय में। हालांकि जैसे मैंने पहले बताया, इस बार का रिजल्ट उनका काफी अच्छा आया है, तो देखते हैं आगे इस स्टॉक की चाल कैसी होने वाली है। ईपीएस यानी अर्निंग्स पर शेयर की बात करें तब भी इसमें कुछ खास ग्रोथ नहीं दिखती है। ईयरली बेसिस पर तो 2018 के बाद से ये लगभग समान ही है। अब एफ वाई ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू में देखते हैं, जैसे क्वार्टर थ्री के रिजल्ट तो आ गए हैं और क्वार्टर फोर में देखेंगे कि कैसा ये ईपीएस पोस्ट करते हैं, उसके हिसाब से स्टॉक की चाल कैसी होती है। क्यू वन क्यू बेसिस पर अगर देखेंगे तो क्यू टू तक का जो ईपीएस था वो लगभग कांस्टेंट या कहीं कम कहीं ज्यादा था, पर जो इन्होंने दिसंबर क्यू थ्री में जो रिजल्ट पोस्ट किया है उसका ईपीएस जो है काफी अच्छा बढ़ गया है। तो आगे देखते हैं ये जो बढ़ा हुआ ईपीएस है वह आगे भी सस्टेन होता है कि नहीं। दोस्तों वैसे अगर एक बात ये भी है कि अगर अभी तक इस कंपनी का ईपीएस लगभग कांस्टेंट या नीचे था तो स्टॉक भी एक रेंज में काम करेगा। आगे ग्रोथ दिखाने के लिए इसको प्रॉफिट में ग्रोथ और ईपीएस में ग्रोथ दिखानी पड़ेगी। अब सबसे बड़ा मैट्रिक यानी डेट टू इक्विटी की बात करें तब आप देख सकते हैं कि रिलायंस लगातार अपने कर्जे को कम करता जा रहा है। 2020 के कंपैरिजन में देखेंगे तब इसका डेट टू इक्विटी 0.65 से 0.32 आ गया है, जो कंपनी के लिए काफी पॉजिटिव है। इसके अलावा इनका कोई भी शेयर गिरवी यानी प्लेज नहीं है, जो काफी अच्छी बात है। RIL का शेयर होल्डिंग पैटर्न्स अगर देखेंगे तो पाएंगे कि प्रमोटर्स धीरे-धीरे ही सही पर अपनी हिस्सेदारी थोड़ी-थोड़ी करके बढ़ा रहे हैं, जो शेयर होल्डर्स को एक कॉन्फिडेंस देता है इस कंपनी पर। एफआईआई और डीआईआई लगभग कांस्टेंट हैं, आप देखेंगे तो थोड़ा-थोड़ा कम हुए हैं और या लगभग कांस्टेंट ही मान सकते हैं। और अगर पब्लिक की बात करें तो पब्लिक का भरोसा इन पर से लगभग लगभग उठता जा रहा है, इसलिए वह अपनी होल्डिंग थोड़ी-थोड़ी कम करते जा रहे हैं। पर सितंबर और दिसंबर में अगर कंपेयर करेंगे तो दिसंबर में लगता है कि वापस से पब्लिक इसमें इन्वेस्ट करना शुरू कर चुकी है। इसके लिए देखेंगे आप थोड़ा सा परसेंटेज जो है इनका बढ़ गया है। देखिए, आप जब भी किसी स्टॉक में इन्वेस्ट करें तब उसका शेयर होल्डिंग पैटर्न जरूर देखें। अगर प्रमोटर्स और एफआईआई स्टेक बढ़ा रहे हैं या कंसिस्टेंट रख रहे हैं तब भविष्य में कुछ बड़ा सोचा जा रहा है, इस बात का आप ध्यान रखें। पर पब्लिक को तो तुरंत रिटर्न्स चाहिए, इसलिए वो लोग उतना लॉन्ग टर्म होल्ड नहीं करते और पब्लिक परसेंटेज गिरती जाती है। अब आइए बात करें 10 सबसे आवश्यक फाइनेंशियल रेशियोज की जो हमें किसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट के दौरान देखना ही चाहिए। दोस्तों, मैंने इन 10 फाइनेंशियल रेशियोज पर एक डिटेल्ड वीडियो भी बना रखी है जहां आप इसकी मदद से शानदार स्टॉक खोज सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो यहां देखें, आप सिर्फ ग्रीन टिक देखिए, आप नंबर्स पर मत जाइए। मतलब EPS, price to book, return on equity, current ratio, debt to equity और डिविडेंड यील्ड तो पॉजिटिव है, पर पीई यानी प्राइस टू अर्निंग, पीईजी यानी price to earning growth, price to sales और आरओई यानी रिटर्न ऑन इक्विटी अभी ओके ओके ही है, मतलब इसको नेगेटिव नहीं बोल सकते हैं, बट ये ओके ओके है, सो सो है। पर अभी आपको लगातार इसके तिमाही रिजल्ट्स पर ध्यान देना होगा और जैसे ही ये येलो तीर जो आप देख रहे हैं वह वाले रेशियोज ठीक हो जाते हैं तो वैसे ही स्टॉक में भी तेजी आती जाएगी, ये तो फॉर श्योर है। अब चलिए जानते हैं कि रिलायंस इंडस्ट्रीज पर पॉजिटिव्स या नेगेटिव व्यूज क्या हैं और ये कैसे फ्यूचर की दशा तय करेंगे। पहले नेगेटिव्स की बात कर लें। देखिए, कुछ दिन पहले सऊदी अरामको की डील कैंसिल हुई थी, उसके बाद RIL का स्टॉक नीचे आया था। ये शॉर्ट टर्म नेगेटिव था। धीरे-धीरे ये नेगेटिविटी काफी कुछ एब्जॉर्ब हो गई है और चली भी जाएगी। दूसरा जो नेगेटिव पॉइंट मुझे समझ में आता है, या यूं कहें कि अगर नेगेटिव नहीं है तो पॉजिटिव भी नहीं है, कि कंपनी जो है वह कुछ अधिक ही डाइवर्सिफाइड है। अब आप कहेंगे कि कुछ भी डाइवर्सिफिकेशन तो ऐसे देखा जाए बहुत अच्छा होता है। जी हाँ, अच्छा है, तभी तो स्टॉक इतना अधिक टूटता नहीं है, क्योंकि RIL में एक बड़ा मार्जिन ऑफ सेफ्टी है उसका डाइवर्सिफिकेशन, पर यही डाइवर्सिफिकेशन उसकी ग्रोथ को खा जाता है। मान लें कि कोई सेक्टर की ग्रोथ पॉजिटिव है तो कोई नेगेटिव है, तो ओवरऑल अगर देखेंगे तो इस दशा में प्रॉफिट्स डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। तो ये पॉजिटिव है और नेगेटिव भी है। पर हाँ, फ्यूचर में अगर कुछ बिजनेस का डीमर्जर होता है, जैसे जियो या रिटेल या ग्रीन एनर्जी, तब बात कुछ और होगी। देखते हैं, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। अब इस स्टॉक का जो प्राइस है वह इसके फेयर वैल्यू से अधिक है, मतलब आगे बढ़ने के लिए इसे अर्निंग्स में अपने लगातार ग्रोथ दिखानी पड़ेगी, तभी स्टॉक भागेगा। रिलायंस का आरओई यानी रिटर्न ऑन इक्विटी कुछ खास नहीं है, बस ओके ओके है। वैसे ये इतना कम भी नहीं है, पर लगभग आप देखें कि 9% लगभग ओके ओके ही है। अब पॉजिटिव की बात करें तो RIL अपने आप को फ्यूचर ओरिएंटेड बना रहा है, जिसका प्रभाव लॉन्ग टर्म में दिखाई देगा, पर अभी तुरंत अगर आप चाहेंगे तो इसका रिजल्ट नहीं आएगा। आप देखें, ये कंपनी आजकल कई कंपनीज को लगातार खरीद रही है या उनमें अपनी हिस्सेदारी बढ़ा रही है। ग्रीन एनर्जी का जो पुश है वह तो सब लोग जान ही रहे हैं। इनकी जामनगर साइट पर बहुत बड़ा बैटरी मैन्युफैक्चरिंग कॉम्प्लेक्स आने वाला है। अगले 15 सालों में इनका अड़सठ बिलियन यूएस डॉलर्स के इन्वेस्टमेंट का प्लान है, सिर्फ और सिर्फ गुजरात में ग्रीन हाइड्रोजन, ग्रीन एनर्जी और बैटरीज के लिए। ये हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में भी हाथ आजमाने वाले हैं, ये तो आप देख ही चुके हैं। वैसे हमने पहले ही देखा कि ये कंपनी बढ़िया कंपाउंडेड ग्रोथ दिखा रही है लंबे समय में और लगातार अपने कर्जे कम करती जा रही है। बड़ी बात है कि इनके कोई भी शेयर्स गिरवी नहीं है। इसके फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस को देखते हुए बड़े-बड़े रेटिंग एजेंसीज और इन्वेस्टर्स ने बढ़िया रेवेन्यू और अर्निंग्स का प्रेडिक्शन भी किया है। तो आप देख ही सकते हैं कि इस क्वार्टर थ्री में इन्होंने सारे एस्टिमेट्स को बीट कर दिया है। तो दोस्तों, जैसा हमने अभी डाइवर्सिफिकेशन की बात की, तो फ्यूचर में इसकी वैल्यू अनलॉक करने के लिए इनके बिजनेसेस का डीमर्जर करना बहुत ही आवश्यक होगा। सबसे बड़ी बात, अभी मुकेश अंबानी रिलायंस में सत्ता परिवर्तन का संकेत दे चुके हैं, तो देखते हैं कि फ्यूचर में इसमें क्या कुछ होता है। तो फंडामेंटली अगर देखा जाए तो लॉन्ग टर्म के लिए रिलायंस का भविष्य बहुत ही बेहतरीन है और भविष्य के लिए यह स्टॉक बहुत ही अच्छा है, ऐसा मेरा मानना है। अब चलिए थोड़ा सा शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स के लिए तनिक टेक्निकल भी देखते चलते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि रिलायंस अभी एक रेंज में ही कारोबार कर रहा है। ये आज का चार्ट है, यानी 25 जनवरी का। रिजल्ट अच्छा आने के बाद भी इसमें करेक्शन है, क्योंकि ओवरऑल मार्केट टूट गया है और जैसा मैंने आपको स्टर्लिंग एंड विल्सन वाली एक न्यूज भी बताई है, तो ये मिलाकर के इस स्टॉक पर प्रेशर डाल रहे हैं। अभी ये अपने सपोर्ट पर ही काम कर रहा है और आगे बढ़ने के लिए इसे 2470 के ऊपर जाना होगा। यहाँ देखें, ये रेजिस्टेंस है, फिर इसके बाद इसका रेजिस्टेंस लगभग 2580 और फिर ऑल टाइम हाई यानी 2551 के ऊपर इसे बंद होना होगा। इसके Q3 रिजल्ट्स के देखने के बाद कई इन्वेस्टमेंट हाउसेज ने इसका नियर टर्म टारगेट 2900 रखा हुआ है, पर वो तो समय ही बताएगा। सपोर्ट की बात करें तब अभी का सपोर्ट ये अगर तोड़ देता है तो 2250 2260 के आसपास ये फिर से एक नया सपोर्ट ले सकता है। तो जो भी शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स हैं वह इसी सपोर्ट और रेजिस्टेंस पर प्ले कर सकते हैं। तो देखा आपने कैसे आप टेक्निकल्स की मदद से अपने बाइंग सेलिंग टारगेट्स निकाल सकते हैं। अगर आप भी बड़ी ही आसानी से किसी स्टॉक का सपोर्ट और रेजिस्टेंस निकालना चाहते हैं तब ये वीडियो जरूर देखें। धन्यवाद।